यहाँ हमने पांच अलग अलग ट्रायंगल्स बनाई हुई हैं और हमें ये मालूम करना है कि इनमें से कौन कौन सी ट्रायंगल्स एक दूसरे के साथ कॉन्ग्रुएंट हैं, यानी कि एक दूसरे बिल्कुल एक दूसरे के जैसी हैं। और हमें ये मालूम करना है जो हमने पॉस्टुलेट्स पहले मालूम किए थे पिछली वीडियोस में, और उसमें से ये कि अगर दो ट्रायंगल्स की तीनों साइड्स यानी कि साइड साइड साइड्स आपस में बराबर तो वो कॉन्ग्रुएंट होंगी। फिर एक साइड और दो साइड्स और उनके दरमियान में मौजूद एंगल बराबर हों तो वो कॉन्ग्रुएंट होंगी। फिर एक पॉस्टुलेट हमने देखा था कॉन्ग्रुएंस कॉन्ग्रुएंट पॉस्टुलेट, और वो था कि ए एस ए यानी एंगल, दो एंगल्स और उनके दरमियान की जो साइड है वो आपस में बराबर हो, और दो एंगल्स और उनके एक तरफ वाली जो साइड है वो आपस में बराबर हों तो ये जो ट्रायंगल्स हैं वो आपस में एक दूसरे के बराबर होंगी या कहेंगे कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो यहाँ पर हमने ट्रायंगल ए बी सी हमारे पास है और इसमें एक साइड की लेंथ जो है वो सेवन है, एक एंगल सिक्सटी, एक फोर्टी डिग्रीज का एंगल है। हमें ये मालूम करना है कि बाकी की जो चार है इनमें से कौन सी ट्रायंगल इसके साथ से कॉन्ग्रुएंट है, यानी बिल्कुल इस जैसी है। तो हमें ये मालूम करने के लिए हमें पता है कि दो एंगल हमें दिए हुए हैं, एंगल एंगल साइड इस पे अप्लाई होगा। तो अब आप देखिए तो ये एंगल 40 का है, ये 60 का है और ये साइड की जो लेंथ है ये 7 के इक्विवेलेंट है। तो ये 40, 60 और 7 का इसमें रेशियो बन रहा है या इस हिसाब किताब बन रहा है। तो हमें ऐसी कोई ट्रायंगल ढूंढनी है जो कि इस तरह की हो या बिल्कुल इस जैसी हो। तो अब आप आ, हम दूसरी जो ट्रायंगल्स हैं, बाकी के जो चार ट्रायंगल्स हैं, उनमें हम इस तरह के एंगल तलाश करेंगे और इस साइड को तलाश करेंगे, लेकिन तरतीब हमें जहन में रखनी है। तो ये देखिए यहाँ पर दो एंगल्स हैं 40 60 के, उनके दरमियान में जो साइड है वो सेवन है। अब जाहिर बात है कि साइड एंगल साइड वाली चीज़, एंगल साइड एंगल वाली चीज़ है, ये हमारे लिए फिट नहीं बैठेगी। ये 60 40 और 7 ये दोनों लगता है आपस में एक दूसरे कॉन्ग्रुएंट होंगे, लेकिन इस पहली वाली के साथ कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगी। ये थोड़ी सी दिलचस्प लग रही है क्योंकि इसमें एक एंगल 60, दूसरा 40 और 40 वाली के साथ जो वाले एंगल के साथ जो साइड है उसकी लेंथ है 7। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे 40 60 वाली के साथ की जो साइड है वो 7 है, लिहाजा बज़ाहिर देखने में ऐसा लग रहा है कि ये कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल एबीसी के साथ, लेकिन इसमें जो 40 डिग्री का एंगल है उसके साथ जो मिली हुई साइड है वो 77 की लेंथ वाली। अब ये ट्रायंगल देखिए, इसमें एक साइड जो है 7 है, ये साइड 7 है, मैं बना ये साइड जो है ये 7 है, ये साइड भी 7 है, और इस साइड 7 के साथ एक एंगल जो है वो 60 डिग्रीज का है। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ये अलग अलग हैं, कॉन्ग्रुएंट नहीं है, लेकिन ये देखिए इसके साथ जो एक एंगल है ये 60 डिग्रीज का है और तीस ये दूसरा जो एंगल है ये ये देखिए आप, देखने में मुख्तलिफ लग रहे हैं, लेकिन ये जो एंगल है ये 40 डिग्रीज का है, यानी कि इसमें दो एंगल्स, दो एंगल्स तरतीबवार वो आपस में बराबर है और साइड भी बराबर है। तो लिहाजा मैं कहूँगा कि triangle A B C, triangle A B C congruent है। अब यहाँ हमें तरतीब का ख्याल रखना पड़ेगा। ट्राइंगल, इसको मैं एम एन ओ सिंपली नहीं लिख सकता, बल्कि मुझे ये देखना होगा कि साइड ए जो है, साइड ए जो है उसमें 60 डिग्री का एंगल बन रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं देखें एन की वाली जो, जो वर्टेक्स एन जो है उसके साथ एंगल 60 डिग्रीज का बन रहा है। लिहाजा मैं पहले लिखूंगा एन, वर्टेक्स एन लिखूंगा इस ट्राइंगल का, वर्टेक्स एन। उसके बाद आप देखिए बी, बी जो है वो साइड है, वो, वो, वो वर्टेक्स है जिस पर हमने कोई एंगल मार्क नहीं किया, निशान नहीं लगाया हुआ। अगरचे अगर मैं 60 और 40 को जमा करूं और 180 में से माइनस कर दूं तो ये 180 बनेगा। तो ये जो एम है, आप इस ट्रायंगल में देखें, इस पर मैंने कोई एंगल मार्क नहीं किया हुआ। तो 7 के दूसरी तरफ वाला जो, जो कॉर्नर है वो है एम, सॉरी ये एम एन लिख गया मैं, ये एन एम और आखिरी में ओ। ये तरतीब हमें जहन में रखना जरूरी है। और मैं इस बात में आप जोर देकर कहूंगा कि जब आप दो ट्रायंगल्स की कॉन्ग्रुएंसी पर बात करें तो इनके वर्टिसेस की तरतीब भी आपस में एक जैसी रखिएगा, ताकि जब आप उनको मैप करें तो मैप करने में आसानी आपको रहे। तो ए जो है वो करस्पॉन्ड कर रहा है एन से, बी एम से और सी जो है वो ओ से करस्पॉन्ड कर रहा है। करस्पॉन्डिंग साइड्स का होना जरूरी है। तो और यहां पर हमने पोस्टुलेट कौन सा इस्तेमाल किया? यहां पर हमने पोस्टुलेट इस्तेमाल किया angle angle side, A A S का पोस्टुलेट हमने इस्तेमाल किया। तो triangle A B C congruent हो गई ट्राइंगल एन एम ओ के साथ। तो इसका पेयर या इसका जोड़ा हमने ढूंढ निकाला। अब आइए ट्राइंगल डी ई एफ पे। तो डी ई एफ में आप देखें एक जो एंगल है वो 60 डिग्रीज का है, दूसरा एंगल जो है वो 40 डिग्रीज का है, उसके दरमियान जो साइड है वो सेवन डिग्रीज, सेवन लेंथ की है। तो आप देखें यहाँ पर <clears throat> ये 60 ऊपर है और ये, अ, 40 नीचे है, इसमें 60 नीचे और 40 ऊपर है, लेकिन खुशकिस्मती से इन दोनों के दरमियान की जो साइड है वो 7 है। तो आप फ्लिप करेंगे, रोटेट करेंगे और शिफ्ट करेंगे तो ये आप इसको मैप करने में कामयाब हो जाएंगे। जबकि ये वाली बाज़ाहिर देखने में लग रही थी इससे मिलती जुलती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। अब आप गौर कीजिए 60 डिग्रीज का एंगल यहाँ पर इसके बराबर, उसके बाद साइड 7 लेंथ वाली जो साइड है ये इसके बाद आ गई, और फिर दूसरा एंगल जो कि हमें दिया हुआ है 40 डिग्रीज का वो यहाँ पर आ गया। तो हम ये कहेंगे कि ट्रायंगल डी ई एफ जो है वो भी कॉन्ग्रुएंट है। मेरे ख्याल में मैं इसको यहाँ कहीं, अ, कोने में लिख दूं, ये यहाँ लिख देता हूँ, triangle D E F, D E F congruent है, यानी कि बिल्कुल एक जैसी है। एक बार फिर मुझे मोहतात रहना पड़ेगा वर्टिसेस के बारे में कि वर्टेक्स डी जो है वो मैप कर रहा है वर्टेक्स एच से, क्योंकि यहां पर 60 डिग्रीज का एंगल बन रहा है। तो मैं कहूंगा ट्रायंगल एच। उसके बाद जो, जो वर्टेक्स ई है वो मैच कर रहा है, क्योंकि इस पर 40 डिग्रीज का एंगल बन रहा है और ये 7 के दूसरी तरफ मौजूद है, तो ये एच जी एच के बाद आएगा जी और फिर आई। इस तरह से ये हमारे पास ये जो दोनों ट्राइंगल्स हैं by angle side angle postulate, angle side angle postulate की मदद से ये वाले ट्राइंगल यानी कि ट्राइंगल डी ई एफ और ट्राइंगल एच जी आई आपस में बराबर होंगे। ये बेचारी इकलौती गरीब गरीब गुरबा मिस्कीन ये जो है ये अलग रह गई है, इसका कोई पेयर नहीं है। बज़ाहिर ये ट्राइंगल ए बी सी से मिलती जुलती लग रही थी, लेकिन जब हमने तरतीब के हिसाब से बात की तो मालूम हुआ कि जिस जो 40 डिग्री का एंगल है वो मिला हुआ है सात से इसमें, जबकि ए बी सी में ऐसा कुछ नहीं था। तो A B C N M O के साथ थी, साथ कॉन्ग्रुएंट थी और यही चीज़ इसमें समझने वाली है। और इस तरह के ट्रिक क्वेश्चंस आपको एग्जाम में भी मिल सकते हैं या टेक्स्ट बुक्स में भी मिल सकते हैं। इसी और <clears throat> आप देख सकते हैं कि बज़ाहिर ट्रायंगल्स जो हैं उनको पहचानना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, लेकिन ये थोड़ी सी आपको बात हो रही है। और अगर आप देखें तो ट्रायंगल्स के इंटरनल एंगल्स 180 डिग्रीज होते हैं, तो आप उसकी मदद से ये सारे के सारे जो बाकी के एंगल जो मार्क नहीं हुए वो सबके सब 80 डिग्रीज, ये भी 80, ये भी 80, ये भी 80, और आप देखें 60 40 को ऐड करेंगे 100 होगा, 180 में से 100 निकालेंगे तो 80 बचेगा, ये भी 80, ये भी 80, यानी 80। तो इस तरीके से ये बेचारी अकेली ट्रायंगल जो है ये अकेली रह गई, इसका कोई साथी नहीं है। बहुत शुक्रिया।